हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टु माई चैनल मैचके लुको की मिद्पूनम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज की अपने इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं सुपर सॉफ्ट पूड़ी और बचों के ऑल टाइम फेवरेट खीर तो चरे जड़पट से बनाना कढ़ा दिया है और इसको हम ढग देते हैं थोड़ा गरम होने देते हैं पहले तब तक हम आठा बना के तयार करते हैं तो यहां पर पूरी के लिए आठा लगाने के लिए मैंने प्ला परात में दो कप आठा ले लिया है और उसके बाद हम यहां पर थोड़ी सी चीजे मिला लाएंगे जिसे कि हमारी पूरियां बहुत ही soft बनेंगी और फुली फुली से बनेंगी टोआ हम डाल रहे हैं थोड़ा सा नमक यहां थोड़ा सा नमक डालते हैं इसमें इसे हमारी पूड़ियां बहुत नरम बनती हैं और यहां पर कराई पूड़ियां बनाने के लिए हम डाल रहे हैं सुजी तो यहां पर मैं आधा कप यह सुजी डाल रही हूं यह बारिक वाली सुजी डाल करके सभी चीजों को आप अच्छे से पहले हाथ से मिला लें तो तेल, सुजी और नमग ये डालने से हमारी पूरियां बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी फूली फूली सी बनेंगी और काफी टाइन तक ये नरम ही रहेंगी तो पहले इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिला लेते हैं और फिर उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक टाइट सा डो बना करके तयार करेंगे हमें आटे को बहुत देर तक मसल मसल के गूंधना है लेकिन इसको हमें नरम नहीं करना है इसका डो हमें टाइट ही बनाना है पूरी का डो टाइट ही रहता है अगर नरम कर देंगे तो बहुत ज़्यादा तेल पीने लगती है तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमको अपने पूरी के लिए एक टाइट सा लेकिन अच्छे से गुंदा हुआ डो बना करके तयार करना है अगर आप एक बार में ज्यादा पानी डाल देंगे तो डो हमारा नरम हो जाएगा तो यह देखिए इस तरह से हमने टाइट सा लेकिन चिकना सा डो बना करके तयार कर लिया है तो इसको हम अच्छ तो यहां पर मैंने इतना चावल मैंने देखे भीगा करके पानी में रखा है इसको अच्छे से फूल गया है हाथ से ही इसको हम मसल लेते हैं और इस तरह से मसल के तुकड़ा कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसको दूद में डालेंगे तो यहां पर डालने के टाइम गैस का फ्लेम हम लो कर लेंगे और यहाँ पर चावल डालने के बाद दूद को छोड़के हटे नहीं इसको थोड़ थोड़ डाइम में चलाते रहें तो हम बना रहे हैं केसर वाली खीर तो हम केसर अलग से भिगाएंगे नहीं यहीं पर केसर के धागे हम इसमें डाल देंगे तो मैंने ये केसर ली हुई है, आपके पास जो भी केसर है, वो आप डाल सकते हैं आप बीना केसर के भी बना सकते हैं, लेकि सरदियों में केसर खाना ज़ेकर हैं क्यूंकि क्हीनों चल्ड़ंटेww अच्छे से कौ में पूरी कपने के साथ इसनने अपने कलर्ड छोड़ चूरू कर दिया है तो खीर हमारी अच्छी सी पीली पीली सी बनके तयार होगी केसे जी खीर बना रहा है हम लोग और इस तरह से देखिए हम इसको चला दे रहे और गैस का फ्लेम लोटू मीडियम रखेंगे और बिल्कुल भी छोड़के हटेंगे नहीं थोड़ थोड़ टाइम में इसको हम चल स्वाइल पढाने का फील हो देख रहे हैं जैसे खीर पक रही है गाड़े होते जा रहे हैं और पीला होता जा रहा है तो यह खीर खाने में बहुत टेस्ट agree और यह कोई गैस्ट आने वाले हो old मत्रा एक कैसर वाइशा इस देखुर आफ nephew बना के देखिए बहुत अच्छा पूरी मलाई बैठ रही है साथ साथ में मिलाते रहेंगे ताकि खीर अच्छी सी गाड़ी बन करके तयार हो और इसको हम ऐसे बीच-बीच में चलाते भी जाएंगे आटा हमने पहले ही लगा करके रख लिया है और खीर बनने के बाद हम भट से पूरियां बना लेंगे तो बच्चों को कभी भी अचानक से भूख लगे तो बच्चे तो खीर पूडी बहुत प्यार से खाते हैं तो देखें खीर हमारी बन गई है अब हम इसमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे चीनी तो पहले हम जब तक खीर पक रही है तब तक हम अपने आटे की लोईयां बना करके तयार कर लेते हैं तो गैस का फ्लेम मेंने बिल्कुल लो किया हुआ है और यहाँ पर हम देखें जितनी पतली पतली जैसे पूडी आपको बनानी है चोटी बड़ी हम बनाएंगे और इसके लोई इस तरह से करके बाकी आटा हम ढग देंगे वो टाइट नहीं होना चाहिए और क्योंकि हमने बहुत टाइट आटा गूंदा है तो उपर से पापडी नहीं जमनी चाहिए तो इस तरह से हम लोईयां बना करके रख लेंगे पूडी बनाने के लिए आप किसी और की हेल्प भी ले सकते हैं क्योंकि एक बार जब तेल गरम हो जाता है तो बहुत जल्देदी पूडियां बनती हैं तो हम अपने बेलन पे और चोके पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे हम इसको बेलने के लिए सुख्याटे का यूज नहीं करेंगे हमने आटा बहुत अच्छा बनाया है इसलिए देखे कितनी आराम से हमारी पूडियां बन करके तयार हुई है बिल्कुल भी नए चिपक रहा है यह दिखे कितनी जुन्दर्व हमारी पूडियां बनी है इसी आप एक तरफ से उसको फ्राइग करते जाए तो इस तरह से देखे पूडियां हम बना करके इसको साइड में रख लेंगे आप आठ से 10 10 से बारा पूडियां एकसाथ में बना करके रख सकते हैं और फिर घैस पर उसको तल सकते हैं तेल गरम करके तो यहाँ पर दीखे तो बंद करके भी डाल सकते हैं क्योंकि कई बार अचानक से दूद में चीनी डालने से दूद फट जाता है तो इस तरह से मैंने यहां पर टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दिये जितना मीठा आपको खाना पसंद है और अगर आप चाहे तो यहां पर गुड का यूज भ बंकुल बंद करके करें और यहां पर देखे मैंने चार इलाजी को दरदरा कूट के इसका दरदरा सा पाउडर बनाया है वह भी मैं इसमें डाल करके अच्छे से मिला दे रही हूं और बस खीर हमारी बंकर के तयार हो गई है अब इसको हम ढख करके रग देंगे चलिए गरम है तो अब हम इसमें हमने पूरियां साइड में पहले से बेल रखी है तो हम फटा फट से कभी भी साधी पूरियां बनाने के लिए तेल बहुत गरम होना चाहिए मीडियम गैस पर पूरियों को ना तले क्योंकि इसे पूरियां बहुत तेल सोखने लगती है तो इस तर हमारी अच्छे से फूल करके तयार हो जाएंगी हमने इसमें सूजी डाली है हलका सा नमक डाला है तो देखिए हर पूड़ी हमारी अच्छे से फूल रही है गैस का फ्लेम तेल अच्छे से गरम होना चाहिए गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए तो यहां पर इस तरह से तक इसी तरह से फुली फुली रहेंगी और नरम भी रहेंगी बिल्कुल भी टाइट नहीं होंगी तो यहाँ पर मैं देखिए पूरियां मैं इस तरह से बना रही है और सारी पूरियां हम इसी तरह से बना करेंगे तो यह लीजिए बिल्कुल तयार है हमारी पूरी और खीर म बिल्कुल टाइट नहीं है बिल्कुल असारी से टूट रही है बहुत ही नरम यह पूरियां बन करके तयार हुई है तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो आज की अच्छी लगी होगी तो प्लीज मेरी वीडियो के लाक्या बटन जरूर क्लिक करना और अगर आप मेरे पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कि आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगे और आप भी अपने बच्चों को खुश करने के लिए कभी भी जटपड से ये खीर और पूरी की रेस्पी जरूर ट्राई करें बच्चे इसको खा करके बहुत खुश हो जाते हैं और जल्दी ही मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए ठेक केर